ये जो कपड़े के बैग्स होते हैं ना, ये घर में क्लटर ही हो जाते हैं क्योंकि ये जो प्रिंटेड बैग्स हैं, ज़्यादातर ये यूज़ नहीं हो पाते और बस इनके ना कुछ खास ही जुगाड़ हम कर सकते हैं। तो आज जो मैंने जुगाड़ किए हैं ना, ये सारी फालतू चीज़ों के ही जुगाड़ किए हैं, लेकिन इतनी यूज़फुल चीज़ें बन के तैयार हो गई हैं ना, मैंने यहाँ बहुत सारे अलग अलग बैग्स को अलग अलग तरीके से यूज़ किया है। अगर आप देखना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा देखिएगा और पसंद आ जाए तो एक बार वीडियो लाइक कर दीजिएगा। फ़र्स्ट DIY के लिए यहाँ एक बैग लिया है और इसके दोनों पार्ट्स को मैं यूज़ करने वाली हूँ क्योंकि एक सिंगल पार्ट यूज़ करके ये ज़्यादा मजबूत नहीं हो पाता, इसलिए मैंने दोनों पार्ट ही यूज़ किए हैं। अब इसके ऊपर एक पॉलीथीन शीट रख देंगे। ये पॉलीथीन शीट पैकिंग में ही आई थी तो ये जो शीट है वो बहुत सॉफ्ट वाली है, वो मैंने यूज़ की है। जो रफ़ शीट्स होती हैं वो मत यूज़ करिएगा। तो यहाँ शीट के अकॉर्डिंग ही मैंने बैग को काट लिया है। बची हुई कटिंग को भी हम आगे यूज़ करेंगे। यहाँ पन्नी और इस बैग को हमें अटैच करना है। इसके बीच में हमें ज़िप लगानी है। ज़िप के एक साइड पे कॉर्नर में हमें यहाँ पाइपिंग लगानी है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। एक साइड पे मैंने ज़िप अटैच करी है, दूसरी साइड पे हमने पन्नी अटैच करी है और उसे जॉइंट करने के बाद हमने यहाँ पाइपिंग लगा दी है। ज़िप फ्रंट साइड में रहेगी। एक साइड जो हमने ज़िप पन्नी में अटैच की है, उसका जॉइंट बाहर की तरफ़ है, इसीलिए हमने उसमें पाइपिंग लगाई है, जिससे अंदर की तरफ़ भी फिनिशिंग रहे। अब तीन साइड से भी सिलाई लगा लेनी है और इसके ऊपर भी हम पाइपिंग लगा देंगे। पाइपिंग लगाने के बाद क्या होगा ना, इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी और अंदर की साइड भी बहुत ही स्मूथ रहेगा। तो ये हमारा एक ना बैग तैयार हो गया है। अब इसमें आप साड़ी, सूट जो भी रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। देखिए बहुत ही बढ़िया सा ना यहाँ बैग तैयार हो गया। ये बैग मार्केट में बहुत ही महंगे मिलते हैं और इसमें मैंने कुछ भी खर्च नहीं किया है। ज़िप भी हम मैंने यहाँ रखी हुई अटैच की थी, तो जो भी ज़िप ख़राब नहीं होती है ना उन्हें मैं रख लेती हूँ। सेकेंड DIY के लिए इस तरह के थैले वाले बैग का यूज़ किया है। इसका जो साइड का कपड़ा है ना, आप देख सकते हैं इसमें ना छेद हो गया था, तो ये बिल्कुल भी वेस्ट है और इसे ना कट करके निकाल देंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रंट साइड में ना एकदम पाइपिंग सी लगी हुई है, तो हम पाइपिंग को बिल्कुल भी नहीं निकालेंगे और जो साइड का कपड़ा है ना बस उसे ही कट कर लेंगे। दोनों आगे और पीछे वाले जो पीस है ना इसे निकाल लेंगे। अब बस दोनों साइड को हमें अटैच कर लेना है तीन साइड से। तो यहाँ पे तीन साइड से हमें सिंपल सिलाई लगा लेनी है और कुछ भी इसमें नहीं करना है। एक साइड हम ओपन रखेंगे। तो यहाँ पे मेरे को जो चौड़ी वाली साइड है ना वहाँ से ओपन रखना है। तो एक साइड पे यहाँ पे पाइपिंग नहीं दिख रही है, तो जो भी कटिंग जो निकली है ना उसकी पाइपिंग बना लेंगे जिससे ये इक्वली लगेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पाइपिंग लगा दी है और उसके बाद ये इस तरीके से आपको दिखाई देने लगेगा।
तो ये भी एक बैग बन के तैयार हो गया है, लेकिन इसे कुछ अलग तरीके से ही मैं बनाने वाली हूँ। तो इस तरह के ना टेप वाली, लॉक वाली टेप आपको ना किसी भी टेलर के पास मिल जाएगी और इसके ना दो छोटे छोटे पीस ना यहाँ मैं कट करके लगाने वाली हूँ। तो दो अलग अलग पीस होते हैं इसके, तो इसे आप एक ऊपर और एक नीचे लगा देंगे ना तो इस तरीके से ये लॉक हो जाएगा। ये भी एक अलग तरीके का बैग बन गया है। इसमें भी आप कपड़े वगैरह भी रख सकते हैं या फिर इसमें आप बच्चों के पेपर्स वगैरह भी रख सकते हैं जो या डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप इसमें रख सकते हैं। आप इसे मल्टीपर्पज़ली यूज़ कर सकते हैं। थर्ड DIY के लिए यहाँ मैंने एक प्लेन बैग लिया है और प्लास्टिक शीट का ही यूज़ किया है। तो यहाँ पे भी मैंने सॉफ्ट वाली प्लास्टिक शीट ही यूज़ की है और इस प्लास्टिक शीट को इस तरीके से मैंने रखा है कि दो साइड से यहाँ पे कट नहीं लगाना पड़ेगा और सिर्फ दो तरीके, दो साइड से ही हम कट लगाएंगे। तो हम यहाँ पे बिल्कुल शीट की साइज़ का ही कट लगा लेंगे। आगे वाली साइड यहाँ हम जिप अटैच करेंगे और बची हुई कटिंग से चारों तरफ यहाँ पाइपिंग लगा लेंगे, जिससे ये देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये एक अनदर बैग रेडी हो गया है। आप इसमें कपड़े भी रख सकते हैं। वैसे तो मैं इन्हें कपड़े रखने के लिए ही बना रही हूँ, साड़ियाँ वगैरह आप इसमें बहुत अच्छे से अरेंज करके रख सकते हैं। अगर आपके पास वार्डरोब वगैरह नहीं है ना तो इस तरीके से भी आप इसे साड़ियों को इस तरीके से अरेंज करके बेड वगैरह में भी रख सकते हैं। फोर्थ DIY के लिए यहाँ पे मैंने लंबे साइज़ का ये बैग लिया है और इसका आप देख रहे हैं पकड़ने वाली जो साइड है ना, इसका यहाँ से कपड़ा फट गया है, तो कट करके मैं यहाँ से इसे निकाल दूँगी। और इसके बाद यहाँ पे जो थैले के दो साइड है ना, आगे वाली साइड में हम एक इंच नीचे छोड़ के मेज़र लगाएंगे और वहाँ से इसे कट लगा देंगे। तो किस कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। यहाँ पे भी हमें ज़िप लगानी है और इस तरीके से यहाँ पे हमें ज़िप अटैच कर देनी है। ज़िप लगाने के बाद कुछ इस तरीके से ये आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पे एक अनदर बैग तैयार हो गया है और ये ज़िप लगाने के बाद ना बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसमें कुछ भी रख सकते हैं। मैंने ये बैग साड़ियाँ रखने के लिए ही बनाए हैं। आप इसमें कपड़े भी रख सकते हैं या फिर आप अलग तरीके से भी इसे यूज़ कर सकते हैं। ये बैग्स मार्केट में बहुत ही महंगे मिलते हैं और घर में आप इसे बिल्कुल जुगाड़ से तैयार कर सकते हैं और अपनी वार्डरोब को भी अरेंज कर सकते हैं, अपनी अलमीरा अरेंज कर सकते हैं, अपने बेड वगैरह को भी अरेंज कर सकते हैं। तो बिना खर्चे के ये जो जुगाड़ है ना, ये बहुत ही अच्छे होते हैं। और कैसा लगा आपको मेरा ये आइडिया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो। ऐसे ही बहुत सारे आइडियाज़ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ।